वैसे तो समुधर में अजीबों गरीब क्रियेचर मिलते ही रहते हैं और इनके रंग रूप और अजीब बनावोड से इसे Alien Fish भी कहते हैं तो एक ऐसे ही Alien Fish समुधर के 800 मीटर के गहराई में देखा गया है इसे देखकर ऐसा लगता है मानो कोई समुद्र में छोटा सा specific हो क्योंकि इस मचली का दिमाग वला हिस्सा बिल्कुल ही transparent है आप literally इसके आँखों के अलावा इसके सरीर के कई सारे अंगों को शाफ साब देख सकते हो बाकी मचलीओं से इसकी आँखे बिल्कुल ही अलग है ध्यान से देखने पर पता चलता है कि इसके आँखे इसके सरीर के अंदर है और 360 डिगरी तक ये अपनी आँखों को rotate कर सकती है कैलिफोर्निया के मुंटेरे बे एक्क्योरियम में इसे आखरी बर 9 दिजंबर 2021 की इसको देखा गया था वैसे तो ये बहुत ही rare है और समुद्र के उस हिसे में रहती है जहां सूरेज की रोजनी नहीं पहुंसती इसके सरीर के संरचना के हिसाब से इसको barrel eye fish के नाम से जाना जाता है सैंटिक्षो का माना है कि जहां समुद्र में sunlight नहीं होता वहां के जीव जनतु अपने आपको इस तरीके से विक्सित कर लेते है और इनके rare होने के वज़े से इने बहुत कम देखा जाता है जैसे कि barrel eye fish इसे सिर्फ 9 बार देखा गया है और इसके बारे में विज्ञानिकों को बहुत ही कम जानकारी है